KORBACOLLECTORRANUSAHU ने किया काजू तेल प्रसंस्करण यूनिट का शुभारंभ। कलेक्टर रानू साहू ने नौपारा स्थित ग्राम बरतोरी हरियाली बहुउद्देशीय प्रसंस्करण केंद्र का जायजा लिया। नाबार्ड के सहयोग से एफपीओ हरियाली कृषि उत्पाद संघ से संचालित इस इकाई में काजू, चिरौंजी, ब्लैक राइस आदि की प्रोसेसिंग की जाती है। केंद्र के प्रभारी ने बताया कि ब्लैक राइस के स्वास्थ्यवर्धक एवं पौष्टिक होने के कारण दक्षिण के राज्यों में मांग ज्यादा है। डायबिटीज आदि के लिए फायदेमंद होने के कारण इसकी बिक्री से आमदनी में बढ़ोतरी की काफी संभावनाएं हैं। कलेक्टर रानू साहू ने काजू और चिरौंजी प्रोसेसिंग की प्रक्रिया की भी प्रभारी से जानकारी ली। केंद्र प्रभारी ने बताया कि चिरौंजी चार बीज से प्राप्त होता है, जिसकी आसपास के क्षेत्रों में काफी उपलब्धता है। लगभग 150 रुपए प्रति किलो की दर से आसपास के क्षेत्रों में चार बीज उपलब्ध हो जाती है। प्रोसेसिंग करके बाजार से अच्छी कीमत प्राप्त की जाती है। कलेक्टर रानू साहू ने जिला खनिज न्यास से प्रसंस्करण केंद्र को प्राप्त काजू के छिलके से तेल निकालने की मशीन का भी उद्घाटन किया। इस तेल की उपयोगिता के बारे में भी पूछा। प्रभारी ने बताया कि काजू के तेल का प्राइमर बनाने में उपयोग होता है तथा खली का उर्वरक के रूप में उपयोग किया जाता है। प्रोसेसिंग केंद्र में आम एवं अनार उत्पादन प्रक्षेत्र और मुस्कान बाड़ी के काजू उत्पादन का भी अवलोकन किया। खेतों में मेड़ों पर लगाए गए फलदार वृक्षों को देखकर खुशी जाहिर करते हुए अन्य किसानों को भी फलदार वृक्ष लगाए जाने के लिए प्रोत्साहन दिए जाने के निर्देश दिए। कलेक्टर रानू साहू ने करतला विकासखंड के कोसा बीज केंद्र का निरीक्षण किया। उन्होंने इस केंद्र से जुड़ी महिलाओं से कोसा धागा उत्पादन प्रक्रिया की जानकारी ली। केंद्र के प्रभारी ने बताया कि कोसा धागा बनने की प्रक्रिया पांच चरणों में पूर्ण होती है। कोसा धागा कोकुन से प्राप्त होता है। एक कोकुन में लगभग 1500 मीटर धागा प्राप्त होता है। लगभग 80 से 90 महिलाएं इस केंद्र से जुड़कर अपनी आजीविका चला रही हैं। प्रत्येक महिला को 50 से 60 हजार रुपए की सालाना आमदनी हो रही है। MEDIA4SUPPORT के लिए ममता साहू के साथ संतोष अग्रवाल की रिपोर्ट।